जो ये सवाशार विस्तार थी सूरत मा हजिराना दरिया किनार थी वधू त्रोन चरस ना पैकेट मड़ी आउता सूरत पोलिस कमिशनर अनुपम सी गेलो थे तातकालिक पोतानी एसोजी और पीसीबी नी टीम ने सूरत ना हजिरा दरिया पट्टी पर कॉम्बिंग करवा माटे मोकली आपियो हतु अंदाजेत करोल रुपयानों आ चरस नो जत्तो हुआ नुजानवा मड़ी उशे वधू कारेवाई एसोजी द्वारा करवा आवी ने हिशे सूरत ना दरिया कांठे थी बे वरस मा चोथी वार अफगानी चरस मड़ी आवी उशे लगबग 30 किलो चरस जिन कीमत अधार करोड शे ते बे वरस मा दरिया कांठा विस्तार मा थी मड़ी आउता अवे ATSA तनिया एजिंसियो द्वारात पास हाथ धर्वा मा आउशे मंगलवारे सूरश ना हजीरा ना दरिया कांठे थी चरस स्मगलिंग ना रेकेट नू परदा फास्थ हयो शे ब्रांडिट कॉफे इन एर टाइट पैकेट मा एसोजी एक पोईंट सत्यासी करोल रुपियानू हाई प्योरिटी वालू अफगानी चरस मड़ी आविऊशे वलसार मा मड़ी आवेला चरस ने सूरत ना दरिया कांठा विस्तार मती मड़ी आवेलू चरस एकज कंसाइमेंट ना शे तेसोजी ने जान मा मड़ी आविऊशे स्पेशल ओप्रेशन ग्रूप पासिती मर्ती माहिती अनुसार अजिरा विस्तार खाते आवेली सेल कंपनी नी पाचल टांकी नंबर एक हजार एक तथा एक हजार बे थी आसरे 500 मिटर दूर दर्या किनारे थी बिनवारसी हालत मा चरसना त्रोण पैकेट मड़ी आविया हता जिमा कोई अजणिया शक्से पोताना आर्थिक लाब माटे दर्या मारगे गेर काईदे सरीते मंगावेलू अफगानी चरसनू वजन 3.754 किलो जेनी कुल कीमत 1.87 करोड थी पन वधू छे ते मड़ी आवियो हतु आगामी पंदर ओगश्ट स्वतंत्रता दिवा सनू संधाने गुजरात मा आंत्रिक सलामती जड़वाई रहे ते मज़ कोई आतंकवादी हुमला अन्वय सुरक्षा जड़वाई रहे ते माटे एटीस द्वारा तमाम एसो जीने पैट्रोलिंग करवा माटे सुचना आपी हती आदर्म्यान हजीरा खाते फिशर्मेन वच ग्रूप द्वारा एसो जीने माहीती आपवामा आवी हती कि हजीरा दरिया काहते त्रोन शंकास पद पैकेट मड़ी आविया छे एसो जीनी टीम तातकालिक तियां पूंची आती त्यारे खबर पड़ी किया बीनवार से अफगानी चरस छे एक करोण ने 87,70,000 रुपया थाई छे कोफी कंपनी ना वाटर राइट पैकिंग मां चरस अतू अफगानी चरस अंगे अमे तपास करी रिया छे अने ATS सहीत एजन्सी ओ पन आंगे तपास कर्शे अने हाल वलसाड माजी चरस नो जत्थो मड़ी आवियो छे ए सूरत मा मड़ी आविला चरसना साथे समानता धराविशे सूरोशेर मा एसोजी पोलेस अने सूरत मानगर पालिकाना अधिकारियों नी टीम बनावी ने स्कूल कॉलेज जेवा शेक्षनिक संस्तावनी नजीकना अंतर्य आविला पानना गल्ला चा नास्तानी लारी टप्रियों तेमा स्मोकिंग जोन आइडेंटिफाई करीने सर्प्राइस चेकिंग हा धर्वम आवियो जेमा कूल सात स्तड़ो पर पाननना गल्लावनी रसीदो बनावी त्रोण हजार नो दंड तेमाज एक पानना गल्लानु दबान दूर करवा आवि हतु सुरुष्यर मा पोलिस द्वारा नो ड्रक्स इन सुरत सिरी अभ्यान चलावमा आवे छे जिना भागरुपे पोलिस द्वारा लोको मा वधूने वधू जागरुती फेलाए अने लोको ड्रक्स नू सेवन करवा थी बचे तेहेतु सर पोलिस द्वारा सम्यान तरे जन जागरुती ना कारक्रम्मों तेमाज सर्प्राइस चेकिंग सहितनी कामगीरी करवामा आवे छ दर्म्यान सुरुष शहर विस्तार मा प्रचलित एवा स्कोल कॉलेज जिवा शिक्षुनिक संस्तावनी नजीकन अंतर याविला पान ना गल्ला चानी लारी टप्रियो तिमा स्मोकिंग जोन आइडेंटिफाई करी सुरत एसोजी पोलिस सी टीम के जिमा डीसी पी बे पी आ आवि हती आटिमों द्वारा लारी गल्लाओ पर सर्प्राइस चेकिंग हाथ धर्वा बावि हतु दर्म्यान तम्माकु नियंत्रों अधिनियम 2003 नी कळकाई थी अमल्वारी करवाना हेतु सर कुल साथ स्तलों पर पानना गल्लाओनी रसीदों बनावी रुपिया 3000 नो रोकर स्तल दंड वसुल्वा भावि हतु तेमज पोलपाली महोला गोड़ोड पासे आविला श्री विष्णु प्रसाद त्रिवेदी प्रात्मी कुशाडा पासे थी एक पानना गल्लानु दबान शाखाद्वारा दबान दूर करवा भावि हतु अकार्यवाहि दर्मियान ड्रक पसना अदूसरने नेस्त नाबूत करवाना मक्कम इरादासा थे तेमज गेर काईदे तम्माकू तथा तेनी बनावटों ना वेचानने नियंत्रित करी युवाधन धुम्रुपान ना तेमज तम्माकू ना व्यसंती दूर रहे ते हेतु सर असरकारक सर्प्राइस चेकिंग ह धरी रेडो करवामा आविहती। शूरते सोजी पोलिस द्वार आवनारा दिवसुमा पणा प्रकार नूँ सर्प्राइस चेकिंग तथा रेड करवानी कारी वाही सतत चालू राखी कोई गेर काईदे सरनी प्रवरुती थती हुवानू जणाय आवियती काईदे सरनी कारी वाही हाद धर्वमा आवशे गुश्रात मांती ड्रक्स मणवानी घटना हवे छास वारे बंती होवानू सामय आवे शे राजियनों दरिया किनारों ड्रक्स चरस जड़ पावानू एपी सेंटर बन्यू होई तेम अवार नवार घटना उस सामय आवे रही शे डुंग्री ना दरिया किनारे थी एक्विस चरस ना पैकेट नो जथो मढ़ी होशे सवराष्ट कच्चिना दरिया काठा बाद हवे दक्षण गुश्रात न दरिया कांठे थी बिन वार्सी हालत मां ड्रक्स मणवानू सिल्सिलों शरू थे होशे सुमवारे वलसार ना उद्वालाना दरिया कांठे थी चरस ना दस पैकेट बिन वार्सी मढ़ी आविया बाद वधू वलसार ना दानती भागलना दरिया कांठे थी एक्विस पैकेट मढ़ी आविया चे बे दिवस्ती बीन वार्सी हालतमा चरस मडियावता आगामी समेमा हज्यू वदू पन जत्थो मलवा नी शक्यताओ व्यक्त कराय रही शे जिना पगले पोलिस द्वरा हाल दरिया कांटा विस्तारमा सर्च ओपरेशन हाथ धर्वा मावियू शे अने लोको ने पण जो कोई बीन वार्सी वस्तु ध्यान मा आवे तो जान करवा अपील करवा मावी शे सोमवारे उद्वाडाना दरिया कांटे प्रोटेक्शन वोल पासे दी चरसना बीन वार्सी पैकेट मडिया बाद ते दरियाना पाणीमा तणाई नावियानी आशंका व्यक्त करवा मावी शे वलसार पोलिस द्वारा जिलाना सित्तेर किलोमीटर न दर्या काठा पर सर्च ओपरेशन हाथ धर्वा मावी हतु आनि लोकों ने पन अपील करवा मावी हती कि दर्या काठे कोई बिनवारसी वस्तु मड़ी आवे तो पोलिस ने जान करवा मावे तेनी वच्ची आजे पोलिस से दानती भागल गाम नजीक दरिया कांठे ती चरसना 21 पैकेट बिनवार्सी हालत मा मढियावता पोलिस चौंकी उठी हती दक्षिन गुजरात मा वलसाल जिलाना दरिया कांठे ती बिनवार्सी हालत मा ड्रक्स नो जत्थो मढियो होई ते वो आप प्रथम बनावशे जो के गुजरात मां कच्छ अने द्वारका जिल्ला मां भुदकाण मां बीनवारसी हालत मां ड्रक्स नू जत्थो अनेक वार मढी चुकियो शे उद्वाडाना दरिया कांठे ती सोमवारे चरसना जे पैकेट मड़िया हता अने द्वारका ती थोड़ा समय पेला जे पैकेट मड़िया हता ते एक समान होवानू सामय आवियुशे सारोली मा मैट्रो प्रोजिक्ट मा स्पान फाटी जवाना मामलामा पंदर दिवसनी तपास बात पना आखो स्पान खषती ग्रस्तोवानू सामय आवियुशे अग्यार सेग्मेंट नू आखो स्पान बदलवानू निन्ने लेवायो छे त्यारे हाइड्रोलिक प्रेशर वधी जता एक सेग्मेंट फाटी गयो हतो 13 ओगस्टे रात्रे अग्यार वाग्या थी कामगीरी शरू करी तमाम सेग्मेंट डूर करवा मा आवशे ते उजणा आवियुशे सुरत मा महत्वपूर्ण मेट्रो प्रोजिक ना कॉरिडोर बे पर बिसान थी सारोली वच्चे एलिवेटेड ब्रीज नू काम चाली रही उशे गत्त्रीज जुलाईन रोज सारोली नजीक स्पान मुकवानी कामगीरी करवा मा आवि हती अने ते ओवजवेशन महतो आ दर्मियान बार कललाक मा स्पान ना बे भाग थाई गया गट्ना न लिदे ब्रीज ना नीचे थी पसार थे ता लोकों मा घबराट फैलाई गयो हतो रस्तो बंद करी ने पांच दिवस सुदी कामगीरी करवा मा आवि हती ते आर बाद रस्तो खुल्लो करायो हतो आ पांच दिवस दर्मियान ब्रीज ना सेग्मेंट बदलवाना नामे औने स्पान ने उतारवाना नामे चार-चार वाईदाओ करवा मा आवि हता जो के आजी पंदर दिवस बाद पणा ब्रीज ना स्पान ने उतारवा मा आवियो ना थी आने स्पान ना सेग्मेंट ने पण उतारवा मा आविया ना थी ते रोगस्ट ना रोज बैठक करी ने आखा स्पान ने उतारवाना नू निर्णा करवा मा आवियो शे जो के आ स्पान क्यारे उत्राशे ते अंगे हजु कोई निर्णाई लेवायो न थी त्रेस जुलाई न रोज जनरल मैनेजर या घटना ने सामाने बतावी होती आ साथे 24 लाग माक शती ने दूर करवा मावशे तेवु जणावा मावी होती त्यार बाद अलग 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 अमदाबाद मुंबई दिलही ने एंजिनियर ने टीमों सूरत पहुँची होती त्यार बाद सेग्मेंट चेंज करवाना बे दिवस नो समय जनावा मावी होती जेम जे मा स्पान नी कामगीरी करवा मा आवी रही हती तेम तेम समय मा वधारू करवा मा उतो हतो त्यार बात त्रोण दिवस नो टाइम केवा मा आवी हतो जेरे त्रोण ओगस्टे सांट सुधी मा मात्र ब्रिजना स्पान ना सेग्मेंट ने अब्जवेशन मा राखी ने रस्तो खोली दिवा माटे जणावा मावी हदो। असातेज ब्रिजना सेग्मेंट के स्पान ने उतारवानू कोई निर्णई करायो नहीं हदो। आम पांच दिवस सुदी मेट्रो रेल ना सो कर्मुचारी दिवस रात काम करी रही आधा। तारीक आपिया बाद हवे आस्पान ने उतारवानू मात्र मूरत निकडियू शे। आस्पान मा अग्यार जितला सेग्मेंट छे, एक सेग्मेंट नू वजन 35 ती पिस्तालिस टन होई शे। जेती 9 सेग्मेंट 75 तन ना अने 2 सेग्मेंट 45 तन प्रमाने 405 तन प्रमाने 5 तन थाई छे। एक पुख्त वईना हाांती नू वजन 6 तन जितलू होई छे। ए प्रमाने जोईए तो आ स्पाननों वजन 58 जितला हाती जितलो थाई छे। जिती आप भारे भरकम स्पानने उतारवा माटे गुजरात मैट्रो रिलना अधिकारियों ने भारे महनत करवी पडशे। ग्राउंड सपोर्ट माटे लोक्षणना त्रोंड टेका उभा करवा माविया छे। आखा स्पाननों लोड आ लोक्षणना टेका पर न थी पन उपर रहला लोंचर पर अच्छे। जरूर पडिये आ लोक्षणना टेका ने हटावी लेवाशे। बिरिजना स्पान मा तीराल पड़ियाबा सो थी वदू लोकोए कामगीरी करी हती पांच दिवस माज बे करोड थी वदू नो खर्च थाई गयोतो क्यारे हवे स्पान उतारवानी कामगीरी माँ पन मोटो खर्च था शे जो के अतमाम खर्च कॉंट्राक्ट कंपनी दिले बिल्ड कौन ना माथे शे सुरश शहर ना फुल पाड़ा खाते रहता सुरत मानगर पालिकाना पूर्व मेर द्वारा पुतान संबंधी महिला कॉर्परेटर पर आखशेप करियो शे जर्जरित मकानी अर्जी दफ्तर कराववा माटे एक लाख रुप्यानी मांगनी करी हुवानों आखशेप करता राज की अख़ड बढ़ाट मशी जवा पाब्योशे पूर्व मेर चिमनलाल पटेल ने थोड़ा समय पूर्वेज जर्जरित मकान संदर बे वराचा जोन द्वारा अर्जी करवा मावी हती अर्जी दफ्तरे करवा माटे भारतिय जुनता पार्टे ने महिला कॉर्पोरेटर अने चिमनलाल पटेल नाज नजीक ना संबंधी निराली पटेल द्वारा लांच मांगी होवानी रजुवात करवा माटे खुद पुर्व मेयर चिमनलाल पटेल वराचा जोन खाते पहुच जाता जादीकारियों नी गेर हाजरी ने पगले वृद्ध चिमनलाल पटेले पोता नी व्यथा ठालवी हती शहर ना श्री निकुमार ओड खाते आविला भरवाल फडिया मा रहता अने सूरत महानगर पाली का मा सने ओग्णिसो एसी थी ओग्णिसो ब्यासी दर्मियान चार महिना सुधी मेयर रही शुकेला चिमनलाल पटेल ध्वारा पोता ना संबंधी औने भाजपना महिला कॉर्पोरेटर निराली पटेल विरुद अरजी दफ्तरे करवा माटे एक लाखनी लांच मांगी हुवानों आक्षेप करवा मावियो शे जिमा तेओ ये जुनावी होतु के तेओ पोता ना परिवार जनुसा थे भर्वार फडिया मां वस्वाट करी रहा शे अमकान जर्जरित होवानू जुनावी ने वराचा जोन एना अधिकारियो ध्वारा थोड़ा समय पूर्वे तेओने नोटिस फटकारवा मावी हती करवा मावी होवानू आक्षेप चीमनलाल पटेल ध्वारा करवा मावता वराचा सहीत समगर शहर मा भारे चर्शानों दौर शरू धयो हतो विजी तरफ समगर घटाने पकले चीमनलाल पटेल पोताना संबंधी महिला कॉर्पोरेटर विरूद रजुवात करवा माटे वरा अजरोज वराचा जौन खाते माजी मेयर चेमनला पटेल मुला काता था एने जयमनी पाशे पैसा माँगहा 9 ऐबासे और यह उज्jak से वराचा था लौप यह इपसे कॉर्पोराटर दौर्पोरेटर यह बराऊ इकारबिकले चलू कुण माझाा नागे लिए चुमनला पटेल पर समगहा पोताना संबंगहाो उने 222 थी चाली रहया चे कोट मां केस नंबर छे बस्तों ने 111 आचे 32 स्वरस पछी आ केस नो चुका दो आउतो हतो अने चुका दामा 6 भायों वच्चे नो केस हतो अने ए घर मारा नाम पर भी न थी अने साथे मारू कस्य इन्वल्मेंट न थी निराले पड़ले जुना आवियों के शीमनलाल पटेल मारा काका सस्तरा थाई शे मारी राजकी कारकिर्दी खराब करवा मटे तेव आप्रकार न वाहियाक निवेदों आपी रहया चे जे संपत्ती नी वाद करी रहया चे तेमा मारू कोई इन्वल्मेंट न थी अमारा परिवार तरफती तेमने 35 लाग आपवानी पण वाद करी दिवामा आविशे वडिलो पारजित मिलकत संबंधी कोर्ट मा केस चाली रहयों हुवाना कारणे तेववे आप्रकार न तद्दन खोटा आक्षेप करिया चे पंदर ओगस्टे देश नियान बान शान माटे सर्वोच बलिदान आपनार वीर सैनी को सिवाई एवा घणा सेनानियों हता कि जे वार स्ट्रेजिक माटे महत्व पूर्ण भूमी का निभावी ने भारत नी अखंडित्तानू रक्षन करियो हतो आजे आवाज एक एरफोर्स ना ज्याबाज ओफिसर साथे रूबरू करावा चे रिया चे जिमने कारगेल युद्ध वखते ओपरेशन पलाक्रम माँ भागली दो हतो आने खुब महत्वानी भूमी का निभावी हती 26 जुलाई ये कारगेल विजय दिवस उजवामा आवियो आने हाल 15 ओगस्ट देश ने दुनियामा उजवामा आविरेईउशे तेरे देश पोताना बहादूर सैनिकोना बलिदानने क्यारे भुली शक्तो नथी वर्ष ओग्णिसुन अवालूना युद्ध मा गुश्रातना सूरश शहर मा रहता हरेन घांदी एपण महत्वनु युगदा ना प्यूशे तेओ अधार वरशनी नानी वये जवायू सिना मा जूडाया हता अनि कारगिल युद्ध मा ओपरेशन पराक्रम मा शामेल हता युद्ध समय आदेश मरतानी साथेज पैरल कपडे वर स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर पहुँचिया हता अनि पोतानी जवाबदारी निभावी हती तियोए बस्व पचास थी वदू एरफोर्स ना जवारों नी साथे हत्यारों नी संभाड़ पर राखी हती कारगिल युद्ध मा लोकेशन पर रडार नी येवी सुरक्षा राखी के एकपण पाकिस्तानी एरक्राफ्ट भारतिय हवाई सीमा मा फर्की शक्यानों होता कारगिल विजोई ना 25 वर्ष पूर्ण थता इंडिया न्यूस द्वारा मोड महिसागर जिलाना लुना वाडाना वतनी अने सूरत ने कर्म भूमी बनावनार पूर्व एरफॉर्स ऑफिसर हरेन कुमार घांधी साथे खास वाच्चित करिया थी जिमा ते ओए एरफॉर्स जोईन करवा पाच्छनी कहानी साथे युद्ध समयनी किटलिक महत्वनी वातो कहीशे इस तेई साल में जो एक सबसे बड़ा स्टिसफेक्शन गर्व और जो एक प्राउड फिल सके ऐसा एक अवसर मिला था वो था कारगिल यूद्ध और कारगिल यूद्ध जब हमें उदर जाने को मिला तो हमें पता हमें ऐसा फिल हुआ कि जिस वज़े से हमने वर्दी पहनी की थी साइद वो गड़ी आ चुकी है और पुरी खुशी से और पुरे जोश से हमने कारगिल यूद्ध में भाग लिया था यूद्ध जैसे स्तिति में एक जो ऑपरेशन लोकेशन होता है उस लोकेशन पे हमने कम साड़े चार से पांच महीने गुजा रहे थे और वो साड से बहतिरीन अगर कोई समय रहा था कि जहां पर हमें खुद तसली मिली थी तो वो समय था कारगिल यूद्ध वाला समय इंडिया न्यूस साथे नी वाच्चीत मां हरेन घांधी जुनावियो हतो कि हूँ एरफोर्स ना रडार यूनीट साथे हतो जेते समय अमने आदेश मडियो हतो के स्ट्रेजिक वाल लोकेशन पर जवानू छे आदेश मरतानी साथेश अमें पहरेल कपडेज वाल लोकेशन पर पहुचिया था मारी जवाबदारी हती क्या खा एरफोर्स नी अंदर जी रडार यूनीट मा बस्तु पचास ती पण वधारे जवानों अने ओफिसर काम करता हता इमनी फिजिकल फिटनेश सतर ट्रेनिंग वैपन ट्रेनिंग सहीत वार जेटली सिचुएशन नी अंदर जे अलग-अलग एक्सेसाइस थती होई तेनी प्रॉपर अने कंटिन्यून्स ट्रेनिंग आपवानी जे पण सस्तरो अमारी पास हता तीनी लगातार ट्रेनिंग आपवानी पण मारी फरेशती साथे कोई वार इमर्जनसी आवे तो तीनों सामनों करवोत तेनी ट्रेनिंग पण हूँ आपतो हतो कारगिल युद्ध मारा माटे और विस्मल्णिय एक अध्याई शे हाँ यह जो मिशन परिक परक्रम है यह जो मैडल आप देख रहे हैं यह पहला मैडल है ऑपरेशन वीजे यानि के कारगिल युद्ध के दूसरा जो मैडल है ऑपरेशन परक्रम माट तो आपको पता होगा कि एक कारगिल तो हमने जीत लिया वट उसके देड़ दो साल के बाद पाकिस्तान ने एक और भारत को कहीं न कहीं डिस्टरब करने का कोसिस किया था और तरासवादियों को स्पेशल ट्रेन देके संसित के अंदर गुसा के पार्लामेंट पर एटेक किया था और इस एटेक के पुरा देश जीस तरह से गुसाय हुआ था हमारी तीनों हमारी सैना की जो तीनों पांक है उनमें भी यह जो गुसा था और गवर्मेंट में डिटर्वाइन थी तो हमने आर्मीनी वैरफोस ने तीनों ने एक प्रॉपर कोडिशन बना के पाकिस्तान के उपर ना सिर्फ जी के द्वारा वो नहीं लगी थी तो बाद में हमें पता चला और अभी इस वज़े समझ में आ रहा है कि वाचवाई जीते साहिद मोहड नहीं लगा के कुछ अच्छा ही किया था हमारे देश के लिए कारगिल युद्ध दर्मियान देशनी आर्थिक राजधानी मुंबई औने बॉंबे हाई पर पाकिस्तानी एरक्राफ ना द्वारा हवाई हुमलानू जोखम हतु जिना मिलिटरी इन्पूर्ट्स होवा थी एसमे वायू से नाय दीव ना दरिया काठे रडार गोठबी होत कारण के मुंबई पोहँचवा गुश्रात ना दरिया काठा पर थी पसार थवो पड़े। रडार ना संचालन माटे ना युनीट ना सभियों नी फिटनेस जानवनी नी औने रडार नी सुरक्षा नी तमाम जवाबदारी मारी पास जहती। इसमे रडार ना कारणे पाकि कामरेश पोलिस से स्तड़ पर जई मृत देहनों कपजोलाई ने आगणनी कारेवाही हाथ धरी हाती। सुरज जिलामा दिन प्रति दिन आपघात न बन्नावो वधिरे आशे। वधू एक आपघात नी घटना सामयावी शे। परिवारे घरनों दर्वाजो तोड़ी घरमा प्रवेश करता सुधीर पाटीले गड़े फासो खायली दो हुवानू मालूम पड़ी होतु। समगर गटनानी जान कामरेश पोलिस ने करवा मावता कामरेश पोलिस से आगणी कारेवाही हाथ धरी छे। ओद्योगी केकमोथी धमदमता हजीरा वस्तार मा रहता पर प्रांतीय परिवारनी छ वर्षिय बाड़की रहना गरती सो मीटर ना अंतरे रहती दादीना घरे जवानू कहीने निकरिया बाद भेदी संच्योगों मा गुम थाई जोता हजीरा पोलिस दोरती थाई गयाती। जोगे आजे बाड़कीनी लाश मड़ी आवता चुक्चार मशी गई छे बाड़कीनी लाश ओर जोता तिनी हत्या कराई हुवानी आश्वंका पोलिस सेवी रही छे। हाल तो पोलिस से लाश ने पियमर्थे खसेडित पास खात धरी छे। पिताए शोत्कोड शरू करी हती। परन्तु क्याक पत्तो नहीं मड़ता छेवटे हजीरा पोलिस माँ जान करी हती। पोलिस से बाड़कीना गुम्थावानी बाबत ने घंबीर्दाती लाई अफर अन्लों गुनों नूंदी अलग-अलग तीम बनावी शोत्कोड शरू कर लिदा हता हथा औने चार महिना अगाउ बीजा लगन करिया हता। बाड़की हाल टे ना पिता अने साव की माता सतेर रहती हती। बाड़कीनी साव की माता हाल पिहार मां तेना पीर मा रहें शें। बच्ची को डूनने के प्रियास कर रहे थे हमारी अलग लग टीमे बना के इस एरिया में ड्रोन से भी चेक किया गया इसको अलग अलग टीमों के दुवारा, जितना एरिया अस पास का सब जग्या चेक किया गया था तो आज सूबह एक लेडी ने इंफॉर्मेशन दी कि MNS के पिछी का जो जंगल है वहाँ पे एक डेड बोडी पड़ी हुई है तो वहाँ आइडेटिफाई किया गया तो यह मिसिंग वाली बच्ची थी अभी पंचों को बुलाया गया है FSL और मामलादार की हाजरे में बच् द्वारा स्थानिक विस्तार ना CCTV केमेरा ना फुटेज ना अधारे तपास करवा मा आवी रही हती वधुमा पोता ना घरे थी निकडी अंदाजे 100 मिटर ना अंतरे रहती दादी ना घरे जवा निकडेली बाड़की ने रस्तामा स्थानिक रहवासी बे व्यक्तिये जोई परन्तु बाड़की दादी ना घरे पहुँशे ते पहला ज गुम थाई गई होवा थी रहस्य सरजायू हतु जोके बाड़की ने आठ दिवस बाद लाश मड़ी हती जोके बाड़की नी लाश ने जोता तेनी हत्या कराई होवा नी आश्रं का पोलिस द्वारा सिव्वा म मुश्रात्न महाराष्ट बॉर्डर पर तिरंगा यात्रा योजाय हती मुश्रात्मा ठेर ठेर हर घर तिरंगा अभ्यान अंतर्गत यात्रा योजाय आने देश भक्ति न नारा घुशिया मुश्रात्न महाराष्ट बॉर्डर कप्राडा ना हुडा गामनी प्रात्मिक पंचोतेर मिटर लांबा राष्ट द्वज साथे तिरंगा यात्रा नू आयोजिन करवामा आवियुहतु। पूर्व मंत्री आने कप्राला धारा सविय जितुपाय चोद्री जुनावियु। प्राणों पाप्दान अंदर समध्रा भारभीस अंदर हरकर कीरंगा यात्रा माँदिनको आजे रांग टक्साय थी। कोज़ब कर दो एक सांगा कर दो दो दोटेंगे माहराश्च्चि निम्राप्ता व्राप्ता अधर दोटामे रिट त प्रेंगे ना याथ्रमा इतनल को प्रचोगे मीटल लागों तिरों की ऊदाई में मारा अध्यवीड शाहरा ठाव मारीड मारा कईकरो मादू का पंचयर मे अधना घरगर तिरंगा कार्यागर मंतरगात महाराश और गुजरात नी वोडर पढ़ना काम भुड़ा था जे एला अलेक्टर साहिबने सुप्णावनों साथ अधना अलेक्टर साहिबने सुप्णावनों साहिबने स्राहदी साच्यों छे ता तिरंगा यात्रा करवानी थाई शे ते अनुरक्षी ने आजे उड़ा गामें अक्रेता कप्राडा मत्विस्तान ना धरा सिपस्नी चीचीचीगवाई तावुबा बंचर्ट पमुश्वी सामतिक नाय समीती चैर्मेन कप्राडा मतलत्दार स्री अना समग्र वहिवटे तर्जर ने पीम अना अचुबधी मा साड़ा गामों ने मध्यनी साड़ों अना भाड़ों को साथे तिरंगा यात्रा नों वही आविजन करवा माविवाुबा राष्ट दुवज साथे तिरं प्रमुख हीरा बेन महला, सामजीक न्याय अध्यक्स कासु भाई भनसारा, जिला पंचाथ सदस्य मिनाच्ची बेन गांगोडा, तालुका पंचाथ सदस्य गयातरी बेन गायकवाड, मनिशा बेन चोदरी, मादुबाई स्तर नायक, चंदर भाई गायकवाड, शड़न वि इच्छे आपियो हतो, आने देश भक्तिना नारा उथी गुंजी उठीयो हतो, तो आधा सूरत पूलेटी न महत्वन समाचार, नवा समाचार मटिशूता रहशू इंडिया नियूज उश्रात